क्या आपको भी ये परेशानी हुई थी कि हम SSC JE का जो अभी एग्जाम हुआ है उसमें full out of full score क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि काफ़ी सारे students ने, जैसे हमने फीडबैक भी लिया, इनपुट लिया है उनसे, वो कह रहे हैं कि सर जस्ट हमारे 40 से 45 नंबर के बीच में ही क्वेश्चन रह गए हैं, मतलब कि 8 से 10 क्वेश्चंस का फेर रहा है, यानी कि वो नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए उसका आज रीज़न पता करते हैं। क्या क्या वो गलतियाँ थी जो आपने कर दी हैं 2022 के एग्जाम में, 2023 में जो आपको नहीं कर रही हैं, ठीक है। So my name is Abhishek Kaushik and welcome to the Engineers Adda247. So आज हम बात करने वाले हैं इसी के ऊपर, जो कि आपने देख भी लिया होगा सबने, ठीक है, कि SSC JE 2022 में क्यों students Reasoning में full out of full score क्यों नहीं कर पाए या उनके अटेम्प्ट क्यों इतने हो नहीं पाए। Because आपने देखा कि पजल्स जो थी वो दो तरह की उसमें पूछी गई है ना, मतलब कि दो पजल आई, यानी कि पाँच से छः क्वेश्चन उसमें पूछे गए आपके, ठीक है। तो वहाँ से आपका जो टाइम कंज्यूम हुआ है, या कहें तो कि वहाँ आप अटक गए हो, क्योंकि वो क्वेश्चंस जो थे वो आपने एग्जामिनर ने क्या किया था, बीच में क्वेश्चन डाल दिए थे, क्योंकि 50 क्वेश्चन से मतलब काफ़ी क्वेश्चन है आपके साम-, आपके सामने करने के लिए। बट कुछ क्वेश्चन ऐसे थे, जैसे अब मैं बात करूँ तो ब्लड रिलेशन की या फिर सिटिंग अरेंजमेंट या पजल की, वो क्वेश्चंस बीच बीच में कहीं ना कहीं पुट होते रहे और वहाँ आप इलझते गए, वो क्योंकि आप सोच सकते हो ट्रैप था एक तरह से जो एग्जामिनर ने डाला था और आप उसमें फंसे हो, जिस वजह से काफ़ी क्वेश्चंस तो ऐसा हो गया कि काफ़ी students के कि टाइम कंज्यूम हो गया उसी में, है ना, मतलब कि 50 60 70 मिनट उसने, अ, कुछ students ने Reasoning को दे दिया, जिस वजह से आगे की दिक्कत हो गई। या कुछ students ने अगर फास्ट भी किया है तो उनके 40 42 43 यहाँ तक ही क्वेश्चन अटैम्प्ट हो पाए हैं। सो बाकी के 8-7 क्वेश्चन या 10 क्वेश्चन नहीं हो पाए हैं, जिसमें वो कर सकते थे बट नहीं हुए। कुछ ट्रिकी भी थे, कुछ, अ, इलॉजिकल, अ, भी पैटर्न फॉलो हो जाता है। तो क्यों नहीं हुआ ये, इसका रीज़न मैंने बता दिया आपको। पहली बात तो कि पजल और सिटिंग अरेंजमेंट आए थे, जिसको मैंने बताया भी था आपको कि, अ, पेपर से पहले कि अटेम्प्ट कैसे करना है आपको, क्योंकि उनको स्किप करना है, है ना। अगर आपने अच्छी भी प्रैक्टिस की है तब भी आप स्किप करके आगे बढ़ते, सो that कि वहाँ जो, अ, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो पजल में पूछे गए थे 5 से 6 मैंने बताया आपको, यानी कि दो तीन पजल, दो तीन पजल उसमें पूछी गई। तो अगर आप उनको स्किप कर देते स्टार्टिंग में और स्किप करके इजी क्वेश्चंस को पहले पुट कर लेते वन गो में, तो आराम से आप अच्छा स्कोर कर सकते थे within the stipulated time, जो मैंने बताया भी था, ऐसा करना था आपको। बट कुछ क्वेश्चंस, कुछ students फंसे उसमें, जिस वजह से उनका अटेम्प्ट, नंबर ऑफ अटेम्प्ट कम हुए, और जो आपको, अ, 2022 में थोड़ा बियर भी करना पड़ेगा, because अगर आपका टेक्निकल स्ट्रॉन्ग नहीं था या फिर जीएस में कम अटेम्प्ट हुए तो ओवरऑल अटेम्प्ट भी उससे रिड्यूस हुए होंगे, है ना। तो यही मैंने बताया कि अब जो आपने गलती कर दी है 2022 में, वो आप 2023 में आप रिपीट ना करो। तो उसके लिए क्या अभी से प्रिपरेशन करनी चाहिए, क्या स्ट्रेटजी, क्या रणनीति हमारी होनी चाहिए, या फिर क्योंकि Reasoning ऐसा होता है गाइस कि आपने स्टार्ट किया कुछ टाइम तक तो आपका फ्लो बनता, बनता रहेगा, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे वो फ्लो टूट जाएगा, वो कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाएगी, और ब्रेक होते ही नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स भी कम होंगे, उसके द्वारा जो मार्क्स आने वाले हैं वो भी कम हो जाएंगे, है ना। तो क्यों नहीं आए थे वो रीज़न मैंने बता दिया आपको।
अब अगर 2023 में आपको ये काम नहीं करना है, ये काम नहीं करना है कि हाँ सर मेरे को फुल आउट ऑफ फुल ही लाना है, क्योंकि टारगेट वही है। अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस टोटल 50 हैं तो मैं 50 ला सकता हूँ, है ना, कहने की बात ये, और वो भी कम टाइम में ला सकता हूँ स्किप करके, मतलब कि फास्ट गो में। तो उसके लिए तरीका क्या है, आप जस्ट यहाँ पे सर्च कर दो अड्डा 24/7। जैसे आप सर्च करते हो तो फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना तो आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ठीक है। जस्ट फिर आपको क्या करना है, ऑल कोर्सेज में जाके गेट एंड इंजीनियरिंग पे जैसे आप क्लिक करोगे फिर आपके सामने सारे क्लासेस आपके सामने ओपन हो जाती हैं, चाहे वो OSSC की हो उड़ीसा की, जम्मू कश्मीर का एक आपके सामने एक JE का फॉर्म आ गया है, चाहे वो UPMRC हो, SSC IMD हो, RRB ALP हो। सो जो भी आप फिल करना चाहते हैं फॉर्म, या SSC JE का अगर आप फाउंडेशन लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हो। और जिसको लग रहा है कि सर नहीं मेरा अच्छा अटैम्प्ट हुआ है तो वो मेंस के बैच को ज्वाइन कर सकता है जो सिविल इंजीनियरिंग का दिख रहा है आपको यहाँ पे, है ना। तरीका सारा सिंपल है ज्वाइन करने का तरीका। किसी भी बैच को अगर आप एनरोल करना चाहते हो, चाहे वो फाउंडेशन कोर्स है 2023 के लिए तो वो यहाँ से है, मैकेनिकल का ये रहा, इलेक्ट्रिकल का ये रहा, या सिविल इंजीनियरिंग का जो मेंस का बैच है वो आपका ये रहा। तो जिस भी बैच को आप इनरोल करना चाहते हो जस्ट क्लिक ऑन दैट। जैसे मैंने एक करके दिखा रहा हूँ आपको, सिविल इंजीनियरिंग का मैं करके दिखा रहा हूँ, just click on the buy now. जैसे आप बाय नाउ पे करते हो तो ये प्राइस जो है रिड्यूस हो जाएगा। कैसे? जैसे ही आप कूपन कोड यहाँ पे एंटर करते हो, और कूपन कोड आपको सभी को पता है कितना है, वाई पाँच सौ सोलह, है ना। चाहे इसको कैपिटल में लिखो स्मॉल में लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जैसे आपने वाई पाँच सौ सोलह लगाया, इसको अप्लाई कर देना, अप्लाई करते ही आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और जो फाउंडेशन कोर्स मैं आपको बता रहा हूँ ये कितने का अभी आपको पड़ेगा, देखो जैसे ही आपने वाई पाँच सौ सोलह यहाँ पे एंटर किया, नौ हज़ार छः सौ चौबीस रुपये का डिस्काउंट हो जाता है। 2874 में आप ये इनरोल कर जाओगे विद 77% ऑफ के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे वो गलतियाँ मत करने आप जो फाउंडेशन कोर्स में जो अभी आपने 2022 में की है कि Reasoning में आपका अटैम्प्ट कम हो गया है या टाइम कंज्यूम हो गया है सर, वहाँ से मैंने क्वेश्चन अच्छे अटैम्प्ट कर लिए बट मेरा इतना टाइम चला गया कि सर आगे का टाइम दे ही नहीं पाया मैं टेक्निकल को या फिर जीएस वाले पोर्शन को, ठीक है। तो वो स्ट्रेटजी यहाँ पे हम डिस्कस भी करेंगे क्लासेस में, है ना। और मैं इंश्योर करूँगा कि आपके अटैम्प्ट भी फुल आउट फुल हो और आपके टाइम भी कम लगे, ठीक है। तो जल्दी से आप इनरोल कर जाओ। इसमें अगर आपको मेंस का चाहिए तो वो मेंस का मैंने बता दिया, सब में कूपन कोड यही यूज़ कर लेना वाई पाँच सौ सोलह, जिससे कि आपको मेरी गाइडेंस भी उसमें मिलती रहेगी, ठीक है। So thank you so much guys and have a nice day, bye bye, take care.